हेलो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Google Drive Backup WhatsApp के बारे में। अगर आप व्हाट्सअप यूज़ करते हैं तो कुछ इस तरीके का प्रॉब्लम आपके व्हाट्सअप पे शो हो रहा होगा। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें, तो वीडियो को पूरा देखते रहिए। मैं हूं वीरेश शर्मा, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप ऊपर की ओर देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ डिटेल में आपको बता रहा है। यहाँ पर backup your message and media, मतलब आपको बोल रहा है ये आपको बैकअप लेना है, मतलब कब कब लेना है बैकअप। आप नीचे की ओर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको भी समझाया गया है। यहाँ पर बोल रहा है सेलेक्ट ए बैकअप फ्रीक्वेंसी, मतलब आपको सेलेक्ट कर लेना है। आपको जैसे यहाँ पर डेली, आप डेली बैकअप लेना चाहते हैं या वीकली लेना चाहते हैं या मंथली या नेवर, मतलब आप बैकअप नहीं लेना चाहते हैं। तो इसमें से आप चारों ऑप्शन में कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो आपके प्रॉब्लम सॉल्व तो हो जाएंगे, लेकिन कुछ दिन बाद आपको फिर ये नोटिफिकेशन आएंगे, ये आपके प्रॉब्लम फिर से शो होंगे। तो इसे परमानेंटली के लिए कैसे सॉल्व करें, तो आपको थोड़ा नीचे आ जाना है। जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गूगल अकाउंट का ऑप्शन शो कर रहा है, तो इस गूगल अकाउंट पे यहाँ पर क्लिक करें तो आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। हो जाने के बाद आप यहाँ पर देखिए आपका ईमेल आईडी मांग रहा है, तो अपना ईमेल आईडी डाल दीजिए जो आप ईमेल आईडी यूज़ करते हैं। तो चलिए मैं अपना ईमेल आईडी डाल देता हूँ। ईमेल आईडी डाल देने के बाद आप नीचे की ओर देख सकते हैं यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन शो कर रहा है। इस नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो आप ऊपर की ओर देख सकते हैं यहाँ पर आपको मांग रहा है इंटर your password, आपको अपना ईमेल आईडी का पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड डाल देने के बाद आपके फ़ोन में नीचे की ओर देख रहे हैं यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन शो कर रहा है, इस नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके का इंटरफेस चलने लगेगा। तो आप देख रहे हैं आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो गया। तो देखिए आपके फ़ोन जो you are typing in signing, मतलब मेरे फ़ोन में साइनिंग हो गया। और देखिए तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन शो कर रहा है, यस I it's me, मतलब मैं ही हूँ। तो आपको यहाँ पर ये क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पर वेरीफाई कर देना। आप यहाँ पर नीचे की ओर देख रहे हैं, यहाँ पर यस I am इन, मतलब यहाँ पर भी एक इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद I agree पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे देखिए I agree का ऑप्शन शो कर रहा है, I agree पे क्लिक कर दिए। क्लिक कर देने के तो आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। हो जाने के बाद आप देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन शो कर रहा है। ये चारों ऑप्शन में एक ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो आपको कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है, जो मैं ऑप्शन बताऊंगा वही आप सेलेक्ट कीजिए। तो आपके व्हाट्सएप पे कभी ये प्रॉब्लम नहीं शो करेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नेवर का ऑप्शन शो कर रहा है, इस नेवर के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। नेवर के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं नीचे की ओर यहाँ पर डन का ऑप्शन शो कर रहा है, इस डन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपके चैट का सेक्शन ओपन हो जाएगा। तो इसी तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो ऐसे में आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं तो ये प्रॉब्लम आपको कभी नहीं शो करेगा। तो कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगा तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। इसी तरह के अपडेट आपको मिलते रहेंगे।